Welcome to the Pool of Science. Students, आज हम स्टडी कर रहे हैं Fungi को। तो तकरीबन एक लाख ऑर्गेनिज्म की जो स्पीशीज़ हैं उनको Fungi कहा जाता है। इस ग्रुप में शामिल हैं बहुत ही अहम पैथोजेंस, जिनमें शामिल हैं रस्ट, स्मट। रस्ट स्मट जो हैं ये गंदम और मकई की डिजीज़ हैं, और मोल्ड। तो ये Fungi की वो टाइप्स हैं जो बहुत ही अहम हैं। इसके अलावा कुछ Fungi की वो टाइप्स हैं जो खाई जाती हैं, मशरूम्स, truffles एंड मोरल्स। इसके अलावा कुछ Fungi जो है वो कमर्शियली यूज़ होती है, जैसे कि पेंसिलियम। तो पेंसिलियम जो है ये पेंसिलिन एंटीबायोटिक का सोर्स है, यानी इससे पेंसिलिन एंटीबायोटिक हासिल होती है। इसके अलावा जो yeast है वो बेकरीज एंड ब्रीवरीज में यूज़ होती है, केक और ब्रेड बनाने के लिए, और ब्रीवरीज यानी वाइन वगैरह बनाने के लिए यूज़ होती है। अब Fungi का जो है इकोलॉजिकल रोल भी है। तो Fungi इकोसिस्टम में डिकम्पोजर के तौर पे एक्ट करती है, यानी ये डेड ऑर्गेनिजम्स को ब्रेक डाउन करने का काम करती है। Fungi का जो टेक्सोनॉमिक स्टेटस है, यानी Fungi की जो ग्रुपिंग है वो चेंज हो गई है। Fungi को किंगडम प्लांटी से निकाल के उसका सेपरेट जो है किंगडम बना दिया गया है किंगडम Fungi के नाम से। अब Fungi जो है वो कुछ हद तक प्लांट से मिलती जुलती है, यानी प्लांट के अंदर जो है वो सेल वाल है, तो Fungi के अंदर भी सेल वाल है। प्लांट्स में सेंट्रियोल्स मौजूद नहीं होते, तो Fungi के अंदर भी सेंट्रियोल्स मौजूद नहीं होते। प्लांट्स जो है वो नॉन मोटाइल हैं, यानी ये हरकत नहीं करते, तो Fungi भी नॉन मोटाइल है, Fungi भी मूव नहीं करती। लेकिन Fungi एनिमल से ज़्यादा मिलती जुलती है एज़ कंपेयर प्लांट्स के। Fungi हीटोट्रॉफ्स हैं, यानी अपनी खुराक खुद तैयार नहीं कर सकती। इसी तरह एनिमल्स जो हैं वो भी हीटोट्रॉफ्स हैं, वो भी अपनी खुराक खुद तैयार नहीं कर सकते। Fungi की सेल वाल में सेलुलोज मौजूद नहीं होता, तो एनिमल्स की सेल वाल में भी सेलुलोज मौजूद नहीं होता। Fungi की सेल वाल काइटन से बनी होती है, तो एनिमल्स की सेल वाल भी काइटन से बनी होती है। इसके अलावा काइटन जो है वो आर्थ्रोपोड के एक्सटर्नल स्केलेटन में भी पाया जाता है। काइटन जो है एक केमिकल होता है। सो इससे वाज़ेह है कि Fungi ना तो प्लांट्स हैं और ना ही एनिमल्स हैं। इसी तरह Fungi के डीएनए की स्टडी ने भी ये कंफर्म कर दिया है कि Fungi जो है तमाम अदर ऑर्गेनिज्म से बिल्कुल डिफरेंट है। नेक्स्ट एक डेफिनेशन न्यूक्लियर माइटोसिस। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो न्यूक्लियर माइटोसिस का मतलब ये माइटोसिस की एक टाइप है, लेकिन न्यूक्लियस के साथ है, तो मीन्स न्यूक्लियस में डिवीजन होगी, सेल के अंदर डिवीजन नहीं होगी। तो न्यूक्लियर माइटोसिस के दौरान जो न्यूक्लियर इन्वेलप होती है वो ब्रेक नहीं करती, वो नहीं टूटती और स्पिंडल फाइबर जो है नहीं बनते, बल्कि जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है वो दरमियान से पिंचड हो जाती है, कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाती है और दो न्यूक्लियाई बना देती है। तो इस तरह जो है Fungi की सेल में डिवीजन नहीं होती, Fungi के न्यूक्लियस में डिवीजन होती है। तो इस डिवीजन को कहा जाता है न्यूक्लियर माइटोसिस।
नेक्स्ट है The Body of Fungus. तो फंगस की बॉडी को mycelium कहते हैं। mycelium जो है मुश्तमिल होती है एक लंबे cylinder like branch tubular system पर, और ये ब्रांच ट्यूबुलर जो हैं ये थ्रेड लाइक फिलामेंट्स होते हैं जिनको Hyphae कहा जाता है, और सिंगल को कहते हैं हाइफा। Hyphae जो है ये सबस्ट्रेटम यानी होस्ट की सरफेस के ऊपर फैले हुए होते हैं। Fungi की सेल वाल काइटिन से बनी होती है, जबकि सेलुलोज और लिग्निन जो है ये प्लांट की सेल वाल बनाते हैं। Hyphae जो है वो सेप्टेट भी होती है और non-septate भी होती है। septate Hyphae जो है वो डिवाइड होती है वाल से, जिसे सेप्टा कहते हैं। तो ये हमारे पास septate Hyphae, क्योंकि इसमें न्यूक्लियस जो हैं एक दूसरे से सेपरेट हैं एक वाल के ज़रिए, तो इस वाल को कहते हैं सेप्टा। और हर सेगमेंट में एक न्यूक्लियाई मौजूद होता है, तो इसलिए इसको septate Hyphae का नाम दिया गया है। नेक्स्ट है non-septate Hyphae. तो इस Hyphae में सेप्टा मौजूद नहीं होता और ना ही इसमें सेल डिवीजन होती है। तो non-septate Hyphae में एक लार्ज सेल होता है और वो मल्टी न्यूक्लिएटेड होता है, यानी उसके अंदर बहुत से न्यूक्लियाई जो हैं वो मौजूद होते हैं। तो ये है non-septate Hyphae. तो non-septate Hyphae में कोई सेप्टा मौजूद नहीं है और इसमें बहुत सारे न्यूक्लियाई जो है आपको नजर आ रहे हैं, जिसकी वजह से इसे कहा जाता है मल्टी न्यूक्लिएटेड लार्ज सेल। तो non-septate Hyphae को कोइनोसाइटिक Hyphae भी कहते हैं। बहुत सी सेप्टेट Fungi के सेप्टा में एक पोर होता है, एक सुराख होता है, जिसकी वजह से साइटोप्लाज्म एक सेल से दूसरे सेल में मूव करता है। जब Fungi के अंदर फूड और वाटर जो है वो ज़्यादा हो जाता है और टेम्परेचर भी उसका फेवरेबल होता है, तो फूड वाटर मटेरियल जो हैं Fungi की ग्रोइंग टिप की तरफ मूव कर जाते हैं ताकि Hyphae जो है वो रैपिडली ग्रो करे। Hyphae जो है वो एक दूसरे के साथ पैक हो जाती है और ऑर्गेनाइज होकर कम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बनाती हैं, जैसे कि mushroom, puff balls, morels. Yeast non hyphal unicellular fungi है, यानी yeast के अंदर एक न्यूक्लियस पाया जाता है और yeast के अंदर कोई Hyphae मौजूद नहीं होता। Fungi में जितने भी न्यूक्लियाई पाए जाते हैं वो सारे हैप्लॉइड होते हैं और डिप्लॉइड जाइगोट जो है वो बनता है ड्यूरिंग सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, यानी Fungi के अंदर जब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है तभी जाइगोट बनता है और जो जाइगोट बनता है वो डिप्लॉइड होता है। अदरवाइज Fungi के जितने भी न्यूक्लियाई हैं वो सारे हैप्लॉइड होते हैं। तो ये था हमारा आज का टॉपिक।